नमस्कार दोस्तों, मैं शिवम कुशवाहा आपका स्वागत करता हूं pro guide CS चैनल में। तो हम लोग देख रहे हैं microsoft office Word 2007। तो जो हमारा पिछला वीडियो लेक्चर था उसके अंदर हम लोगों ने जो टेबल है उसको ड्रॉ करना देखा था, जो पेजेस है कैसे पेज बनाना है और मतलब जो फ्रंट का पेज है या कवर पेज बोले वो कैसे बनाना है, टेबल कैसे लगाना है, टेबल की जो लाइनें हैं, कलर है, फॉर्मेटिंग जो है वो हम लोगों ने देख लिया था। आज हम लोग देखने वाले हैं जो डिज़ाइन के बाद लेआउट था। डिज़ाइन वाला जो था मैंने कवर कर दिया था, यहाँ पे पूरी जो डिजाइनिंग होती है हमारी टेबल की वो मैंने बता दिया था। अगर आपको उसमें कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमें कमेंट करके Telegram WhatsApp में पूछ सकते हैं, ठीक है। और आज हम लोग देखने वाले हैं लेआउट वाला ऑप्शन। और एक चीज़ और बोलूँगा कि अगर आपने पिछला वीडियो अगर नहीं देखा है हमारा, उसको आप देखिए, अगर उसको आपने नहीं देखा तो ये जो हम आगे बताने वाले हैं वो आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो आप टेबल ड्रॉ करना अगर आता है तभी आप ये लेआउट वाला ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं, तो इसलिए आप टेबल ड्रॉ वाला अगर वीडियो नहीं देखें तो उसको एक बार ज़रूर देखेंगे, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे लेआउट में देखिए आता है टेबल, टेबल के अंदर सेलेक्ट आता है, व्यू ग्रिड लाइन आता है और प्रॉपर्टीज आती है। तो एक एक करके हम लोग देखते हैं। तो सबसे पहले आता है सेलेक्ट। सेलेक्ट क्या होता है, आप कोई भी सेल जो है, टेबल जो है उसको सेलेक्ट करना चाहते हैं। जैसे कि यहाँ पे ये रोल नंबर वाला ये कॉलम है, इसको हम लोग सेलेक्ट करना चाहते हैं, तो यहाँ पे सेलेक्ट पे गए और सेलेक्ट सेल में कर देंगे तो ये रोल नंबर वाला जो सेल है वो सेलेक्ट हो जाएगा। ऐसे ही आप सेलेक्ट कॉलम में करेंगे तो यहाँ पे ये पूरा पूरा कॉलम सेलेक्ट हो रहा है। आप अगर ऐसे सेलेक्ट रो में करेंगे तो पूरा रो सेलेक्ट हो रहा है। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, एक एक सेल भी सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर आप डायरेक्ट यहाँ पे जितना भी दिए पूरा टेबल भी सेलेक्ट कर सकते हैं। ये हो गया। फिर इसके बाद अगर आपको यहाँ से नहीं करना है तो आप डायरेक्ट यहाँ पे ऐसे लगा के उसके ड्रैग कर देंगे, इतना ऐसा जितना आप ड्रैग करेंगे उतने टेबल जो सेल हैं वो सेलेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो आप ऐसे भी सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर यहाँ पे जो दिया हुआ है लेआउट के अंदर आप उसको भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो आगे आता है यहाँ पे ये व्यू ग्रिड लाइंस। तो ग्रिड लाइंस क्या होती है, जैसे यहाँ पे ये एक टेबल बना हुआ है, इसके अंदर क्या है, हमें लाइनें नहीं दिख रही, लाइन हाइड कर दी गई है ताकि हमारा जो टेबल है तब काफ़ी अच्छा दिखे, इन, इन मतलब कहा जाता है इंटरेक्टिव दिखे और ऐसा। तो इसके लिए हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, लाइन हटा देते हैं। पर अगर कभी हमें एंट्री करनी हुई, कोई प्रॉब्लम हुआ, आप किसी ने हमने हाइड कर दिया, दूसरा आके उसको उसमें एंट्री करता है, उसको पता नहीं कि लाइन कहाँ से चालू हो रही, तो वो क्या करेंगे यहाँ पे जाके और व्यू ग्रिड लाइन में क्लिक करेंगे तो इससे पता चलेगा, देखिए यहाँ पे हमारी जो टेबल है उसमें यहाँ यहाँ से लाइन खींची हुई है, तो ये दिखेगा। जब आप प्रिंट निकालेंगे तो ये नहीं दिखेगा। तो अभी क्या है, केवल हम लोग एंट्री करने के लिए कहें तो अपडेट करने के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, इस पर केवल जो हमारा टेबल है उसकी जो लाइनें हैं उसको हम लोग शो कर रहे हैं। और जब हमारा काम हो जाएगा तो हम लोग व्यू ग्रिड लाइन में वापस क्लिक कर देंगे तो वो हट जाएगा। ये काम तब करेगा जब आप यहाँ पे सेलेक्ट होगा टेबल, कहीं भी आप टेबल के अंदर होंगे तभी ये काम करेगा, ठीक है। और जब आपका काम हो जाए तो आप व्यू ग्रिड लाइन को हटा देंगे तो वापस से नॉर्मल हो जाएगा। तो ये हो गया। फिर आता है प्रॉपर्टीज़। प्रॉपर्टीज़ के अंदर क्या होता है, जो हमने टेबल के अंदर जितनी भी डिजाइनिंग या फिर कुछ भी फॉर्मेटिंग यहाँ पे लेआउट के अंदर लगाया है वो सब यहाँ पे शो होता है। जो centre, bottom, row, column, table, ये सब शो होता है। तो आप यहाँ पे प्रॉपर्टीज देख सकते हैं, जैसे यहाँ पे लिफ्ट में है, टेक्स्ट रैपिंग में नॉन है, तो इस तरीके से आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं।
ठीक है, तो यहाँ पे प्रॉपर्टीज मतलब केवल उस टेबल का डाटा या कहें तो फाइल जो है उसको दिखाने के काम आता है। फिर आगे बढ़ते हैं तो आगे आता है यहाँ पे डिलीट, रो एंड कॉलम के अंदर आता है डिलीट। तो डिलीट क्या होता है, किसी भी सेल या बॉक्स को आप डिलीट करना चाहते हैं तो ये आप डिलीट वाला ऑप्शन यूज़ करेंगे। ठीक है, तो कैसे करेंगे, यहाँ पे जैसे मैं रोल नंबर वाले सेल पे हूँ, अब मुझे एक सेल डिलीट करना है तो मैं डिलीट सेल में करूँगा। जैसे मैं करूँगा तो यहाँ पे एक छोटा सा बॉक्स खुल रहा है, देखिए पॉपअप। तो इसके अंदर क्या लिखा है, shift cell, left cell, shift आप इंटायर रो, या फिर आप क्या करना चाहते हैं, मतलब पूरा कॉलम डिलीट करना चाहते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, शिफ्ट करना चाहते हैं कि जो हमारा ये जो लेफ्ट वाला है, जो यहाँ पे लिखा हुआ है राइट साइड वाला, वो लेफ्ट साइड आ जाए। ओके कर देंगे। देखिए जो राइट साइड में नेम था वो कहाँ चला गया, शिफ्ट हो चुका है लेफ्ट साइड में। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, इसको शिफ्ट कर सकते हैं, सॉरी डिलीट कर सकते हैं, और डिलीट होके यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा। ऐसी डिलीट के अंदर आता है डिलीट कॉलम। तो कॉलम क्या होता है, ये कॉलम होता है। ऐसे हम लोग अगर डिलीट करेंगे तो पूरा कॉलम डिलीट हो जाएगा। देखिए एक बार और करके देखते हैं। अगर मुझे ये नेम वाला पूरा कॉलम डिलीट करना है तो हम क्या करेंगे, डिलीट कॉलम, पूरा कॉलम डिलीट हो चुका है। तो इस तरीके से आप डिलीट कर सकते हैं। फिर आता है इसके बाद डिलीट रो। अभी हम लोगों ने क्या करा, कॉलम डिलीट करा। अब हमें ये क्या करना है, रो डिलीट करना है। तो हम लोग चाहे तो ये सब डिलीट में जाके डिलीट रो में कर देंगे। देखिए ऊपर की जो हेडिंग वाला रो था वो चला गया है, रोल नंबर और नेम वाला। इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, पूरा पूरा एक साथ रो डिलीट कर सकते हैं। तो ये समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं तो आगे आता है यहाँ पे डिलीट टेबल। टेबल डिलीट करेंगे तो पूरा पूरा टेबल डिलीट हो जाएगा। मैंने डिलीट करा, देखिए पूरा पूरा टेबल जो है वो डिलीट हो चुका है। कंट्रोल जेड करेंगे तो वापस आ जाएगा। ठीक है, फिर आता है यहाँ पे लेआउट। लेआउट के सॉरी लेआउट के अंदर हम लोग जो डिलीट वाला था वो देख लिए। अब देखना है इंसर्ट एबव। इंसर्ट एबव का मतलब आपको समझ में आया होगा कि इंसर्ट एबव मतलब ऊपर ऐड करना है। तो यहाँ पे दो सेल पहले से ही बने, हम चाहते हैं इसके ऊपर एक और सेल ऐड करना, तो हम लोग इंसर्ट एबव कर देंगे। तो देखिए यहाँ पे दो सेल और जुड़ चुके हैं, ताकि हम लोग यहाँ पे अगर कुछ एंट्री करना है तो कर सकें। बाई चांस अभी आपको क्या करना है कि ये जो सिक्स और सेवन के बीच में ऐड करना है, तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे सिक्स में आएंगे और सिक्स और सेवन के बीच में करना है तो सिक्स के एबव अगर ऐड कर देंगे तो ऐसे ही बीच में आ जाएगा। तो इंसर्ट एबव कर देंगे। देखिए सिक्स और सेवन के बीच में एक टेबल आ चुकी है, कहने का मतलब सेल आ चुका है। आप इसमें एंट्री कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। फिर आगे बढ़ते हैं तो आगे आता है इंसर्ट बिलो। इंसर्ट बिलो में क्या होगा, जैसे यहाँ की इसके नीचे एक और बस चाहिए हमें, बाकी ज़्यादा नहीं चाहिए, तो हम लोग क्या करेंगे, इंसर्ट बिलो पे कर देंगे तो ये एक नीचे आ चुका है। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, नीचे लगा सकते हैं, ऊपर लगा सकते हैं। फिर ऐसे आता है इंसर्ट लेफ्ट। लेफ्ट साइड कौन सी है, ये साइड है हमारी लेफ्ट है, तो लेफ्ट में ऐड करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पे इस साइड आ चुका है एक आ, पूरा आ, कहने का मतलब एक सेल का पूरा टेबल आ चुका है। तो आप चाहें तो इसको यहाँ से ऐसा ही पूरी एंट्री कर सकते हैं। ठीक है, एक एक करने का तो मैंने बताया कैसे करना है। आप चाहें तो यहाँ से इसे राइट साइड में ऐड करना चाहते हैं, जैसे यहाँ पे ये हमारी टेबल है, इसके बीच में एक ऐड करना चाहते हैं तो आप ये लेफ्ट साइड में और राइट साइड में ऐड कर देंगे। ये देखिए ठीक है, तो इस तरीके से आप ऐड कर सकते हैं। तो इंसर्ट एबव समझ में आया, बिलो समझ में आया, राइट लेफ्ट ये समझ में आ गया होगा कि कैसे आपको लेफ्ट और राइट में जाना है। फिर आता है यहाँ पे मर्ज। मर्ज के अंदर क्या होता है, जो दो तीन सेल हैं उनको मिला के अगर आप एक करना चाहते हैं तो आप मर्ज सेल का यूज करेंगे। जैसे मैं क्या करता हूँ, इन दोनों को सेलेक्ट कर लेता हूँ पहले, ठीक है ना। इसको नहीं, मैं यहाँ पे इसको अप्लाई करते हैं इसके अंदर। तो यहाँ पे हम लोगों ने यहाँ पे क्या करा है, दो सेल सेलेक्ट कर लिया। अब इनको हम चाहते हैं कि मिला के एक सेल बना दे, तो क्या करेंगे, यहाँ पे मर्ज कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, एक बन जाएगा। ठीक है, जैसे एक बार और करके दिखा देते हैं आपको। जैसे यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ पे पूरा ऊपर हेडिंग है, तो हेडिंग हमें क्या चाहिए, पूरा एक हेडिंग के लिए पूरी जगह चाहिए। तो हम लोग क्या करेंगे, इसको मर्ज सेल में क्लिक कर देंगे तो पूरा पूरा सेल एक हो जाएगा। अब इसके अंदर हम लोग चाहें तो कुछ भी लिख दें, जैसे हम लिखना चाहते हैं student, D E N T S students, और इसको सेलेक्ट करके हम लोग इसको कर देते हैं सेंटर में। तो ये स्टूडेंट्स हो गया, स्टूडेंट नेम हो जाएगा, रोल नंबर हो जाएगा, ऐसे स्टूडेंट टेबल लिख देंगे, सॉरी T A B L E. तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, सेल को मर्ज करके आप अच्छे से अच्छा जो भी आपका कहीं ज़रूरत पड़ रही है तो आप आराम से यूज कर सकते हैं। एक बार और करके देखते हैं। यहाँ पे मैंने दो सेल को सेलेक्ट करा और इसको मर्ज कर दिया, तो दोनों मिलके एक बन चुके हैं। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, सेल को मर्ज कर सकते हैं। फिर आता है स्प्लिट सेल। स्प्लिट सेल कैसे होता है, जैसे हमारा ये सेल है एक, इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। <clears throat> अब इसको मैं बांटना चाहता हूँ, कितने पार्ट में बांटना चाहता हूँ, ये एक सेल को मैं बांटना चाहता हूँ पांच पार्ट में। तो हम क्या करेंगे, इसको स्प्लिट कर देंगे। इसमें स्प्लिट में गए और इसको लिख देते हैं यहाँ पे फाइव। तो हमने यहाँ पे लिख दिया फाइव और ओके कर दिया। देखिए जो हमारा सेल था या कहें तो एक बॉक्स था, उस बॉक्स को हमने क्या कर दिया, पांच पार्ट में बांट दिया है। ऐसे ही आप चाहें तो इसको और भी पार्ट में बांट सकते हैं। जैसे मैं चाहता हूँ इसको थ्री पार्ट में, थ्री लिख के ओके कर देंगे। देखिए तीन पार्ट में ये बट चुका है। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, जो टेबल है उसको आप सेल है उसको आप क्या कर सकते हैं, अलग अलग कर सकते हैं और मिक्स भी कर सकते हैं। आ, मतलब पार्ट में बांट भी सकते हैं और मिला भी सकते हैं। फिर आगे आता है यहाँ पे स्प्लिट टेबल। स्प्लिट टेबल क्या है, जैसे यहाँ से मैं चाहता हूँ कि ये जो टेबल है यहीं तक होनी चाहिए, इसके बाद ये दूसरा टेबल बन जाए, तो मैं इसको स्प्लिट टेबल में कर दूंगा तो यहाँ से हट के दूसरा टेबल बन जाएगा। तो ये आपको समझ में आया होगा स्प्लिट टेबल कैसे काम करता है। फिर आगे बढ़ते हैं, स्प्लिट टेबल हो गई। स्प्लिट टेबल के बाद आता है ऑटो फिट। ऑटो फिट क्या होता है, जैसे यहाँ पे हमने बहुत सारा यहाँ पे एंट्री करा है। अब एंट्री करा है तो क्या होगा, यहाँ पे इसको हम कहने का मतलब है कि चाहते हैं कि जितना बड़ा, देखिए यहाँ पे बहुत सारी जगह खाली हो रही है यहाँ पे, है ना। तो हम चाहते हैं कि ये पूरा जितना बड़ा टेक्स्ट है उतने में आना चाहिए, बाकी जो हमारा टाइम जो हमारा टेक्स्ट है वो क्या होना चाहिए, अच्छे से आना चाहिए। इसके बाद मैं थोड़ा कलर कर लेते हैं ताकि आपको थोड़ा अच्छा लगे। सेटिंग में कर देता हूँ, रेड ठीक दिख रहा है, तो ये रेड कलर हो चुका है। तो अब देखिए यहाँ पे लेआउट के अंदर हम लोग देख रहे थे ऑटो फिट। तो ऑटो फिट क्या है कि जैसे यहाँ पे जितना लिखा है टेक्स्ट उतना हमारा क्या होना चाहिए, टेबल होना चाहिए, उससे एक्स्ट्रा में टेबल फैलना नहीं चाहिए। तो हम लोग क्या करेंगे, ऑटो फिट कंटेंट। देखिए हमारा टेबल छोटा हो चुका है और जितना टेक्स्ट था बस उतना बड़ा टेबल है, उससे एक्स्ट्रा टेबल नहीं है। तो इससे क्या होगा, हमारे इधर जो पूरी जगह है वो बच गई। अब हम लोग चाहते हैं यहाँ पे कुछ भी लिख सकते थे, सॉरी कंट्रोल, ये देखिए, तो यहाँ पे आप कुछ भी चाहे तो एंट्री कर सकते हैं, लिख सकते हैं। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे टेबल को जितना ज़रूरत है आप उतना फिट कर सकते हैं। उसके बाद आप मतलब जो भी जगह है वो आपकी बच जाएगी। फिर ऐसे आता है ऑटो फिट के अंदर आता है auto fit window. Auto fit window में आप चाहते हैं कि आपको यहाँ पे कुछ लिखना नहीं है, आप चाहते हैं इसी टेबल को फुल साइज में दिखाना, तो आप क्या करेंगे यहाँ पे ऑटो फिट विंडो में करेंगे। तो देखिए जो हमारी टेबल है वो कितना हो गया, वो उस टेबल के हिसाब से फिट हो चुका है। एक बार और लगा के देखते हैं। जैसे यहाँ पे हमारी जो दूसरी टेबल है इसके अंदर हम लोग लगा के देखते हैं। जैसे इसको हम लोग पहले ऑटो फिट कंटेंट पे कर देते हैं, तो ये कंटेंट के हिसाब से अब हम इसको चाहते हैं कि ये जो इधर की जगह है ये भी फुल हो जाए, हमारा जो पेज है उसमें एक्स्ट्रा जगह नहीं होनी चाहिए क्योंकि हमें कुछ लिखना नहीं है, तो हम चाहते हैं ये जो टेबल है वो फिक्स हो जाए। तो हम लोग क्या करेंगे, टेबल को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद क्या करेंगे, इसको ऑटो फिट विंडो में करेंगे। तो यहाँ पे मैंने ऑटो फिट विंडो में क्लिक करा, तो विंडो में क्लिक करते ही हमारा जो पेज के हिसाब से क्या हो गया, पूरा टेबल फिट हो चुका है। देखिए यहाँ पे जहाँ से हमारी लाइनें हैं पूरी उतना वो फिट हो चुका है। अगर हम लोग कभी कुछ लिखना चाहते हैं तो हम लोग उसको जितना कंटेंट की ज़रूरत है उतने में करेंगे और बाकी सब खाली जगह पे छोड़ देंगे। यहाँ पे मैं गया लेआउट सेलेक्ट टेबल, पूरी टेबल सेलेक्ट कर लिए। अब इसको हम लोग क्या करते हैं, कंटेंट बेस पे कर देते हैं। इससे क्या होगा कि हमारा जो टेक्स्ट है इधर हम लोग लिख सकते हैं। तो ये समझ में आया होगा। फिर आगे बढ़ते हैं, आगे आता है यहाँ पे फिक्स्ड कॉलम विड्थ। इससे क्या होगा कि जो हमारी टेबल है, कहीं कहीं क्या होता है कि जो टेबल का कॉलम होता है वो बड़ा छोटा होता है, तो उसको हम लोग क्या कर सकते हैं, ऑटो फिट कर देते हैं। अभी यहाँ पे जो कॉलम है वो फिक्स है, यहाँ पे बराबर बटा हुआ इसलिए ऐसा नहीं हो रहा है। कहीं कहीं होता है कि आपकी जो कॉलम है वो बराबर में बटा नहीं है, तो आप क्या कर सकते हैं, उसको बराबर में बांट सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, आप इसको ट्राई करिएगा, अगर आपसे ना बने तो आप हमें बताइएगा। फिर आगे आता है यहाँ पे, यहाँ पे सेल साइज। तो सेल साइज क्या होती है, जैसे आप यहाँ पे एक बॉक्स है, यहाँ पे ये सेल है एक, इस सेल को आप क्या करना चाहते हैं, उसकी हाइट जो है बढ़ाना चाहते हैं, तो आप यहाँ पे देखिए हाइट बढ़ रही है, हाइट घट रही है। ऐसे आप विड्थ घटाना या बढ़ाना चाहते हैं तो वो आप विड्थ और घटा भी और बढ़ा भी सकते हैं। अब यहाँ पे विड्थ बढ़ा क्यों घट नहीं रहा है, क्योंकि यहाँ पे हमारा विड्थ जो है वो फिक्स है, क्योंकि हमने यहाँ पे ऑटो फिट विंडो में करा था। अभी हम लोग इसके अंदर लगा के देखते हैं, इस इस बॉक्स के अंदर, इसमें हम लोग क्या करते हैं, इसको विड्थ जो है बढ़ाते हैं। देखिए यहाँ पे ये जो विड्थ है, इसकी चौड़ाई है वो धीरे धीरे देख रहे होंगे आप, बढ़ रही है। आप चाहें तो यहाँ पे भी अप्लाई कर सकते हैं, इस टेबल में भी विड्थ के लिए। देखिए ये बढ़ रही है विड्थ और ये घट रही है। जितना आप क्लिक करेंगे या फिर आप यहाँ पे चाहे तो नंबर लिख देंगे। यहाँ पे अगर मैं चाहता हूँ कि जो विड्थ है वो होनी चाहिए थ्री सेंटीमीटर और इंटर कर देंगे। देखिए थ्री सेंटीमीटर फिट हो चुकी है। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, हाइट और विड्थ जो है वो आप बढ़ा सकते हैं। ठीक है, अभी यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट रो एंड कॉलम भी यही काम करता है।
जितना हमारा टेक्स्ट है वो ऐसे ही फिट हो जाएगा। अभी हम क्या करते हैं, इसको ऑटो फिट विंडो में वापस कर देते हैं। तो ये हो गया, आपको समझ में आया होगा। फिर इसको थोड़ा हम लोग खींच के बड़ा कर लेते हैं, ये देखिए, और थोड़ा करते हैं ये। तो अब देखिए यहाँ पे जो हमारा टेक्स्ट है, यहाँ पे ये आपको समझ में आएगा सेल साइज क्या होती है। सेल को जितना हम बड़ा चाहें छोटा चाहें वो कर सकते हैं। यहाँ से ऑटो फिट विंडो में क्या होता है कि हम लोग विंडो जो टेबल है उसको फिक्स कर देते हैं। तो ये समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं तो आगे आता है यहाँ पे अलाइनमेंट। अलाइनमेंट कैसे काम करता है, देखिए यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे जो अलाइनमेंट आप देखेंगे यहाँ पे होम के अंदर जो मैंने पहले पढ़ा था यहाँ पे लेफ्ट राइट सेंटर, तो क्या होता था हमारा जो टेक्स्ट है वो क्या होता था, लेफ्ट साइड आता था, राइट साइड आता था, सेंटर में आता था। ऐसे ही आप टेबल में कुछ लिखना चाहते हैं, जैसे यहाँ पे क्या है टॉप सेंटर में है, ठीक है ना, टॉप सेंटर में है तो क्या है कि सेंटर में है और ऊपर साइड है। अगर हम लोग टॉप बॉटम में कर देंगे तो देखिए टॉप बॉटम में आ रहा है, पूरा सेलेक्ट करके देखते हैं टॉप बॉटम में, तो देखिए जितना भी टेक्स्ट था वो क्या हो गया, टेबल के अंदर है पर क्या है वो नीचे है। ऐसे हम लोग क्या करेंगे, अगर टेबल के ऊपर विड्थ में कर देंगे तो ये पूरा ऊपर चला जाएगा। ऐसे हम लोग लेफ्ट करेंगे, देखिए पूरा सेंटर लेफ्ट में है ये, देखिए यहाँ पे जाएंगे तो लिखा है सेंटर राइट में कर देंगे और बिल्कुल सेंटर में कर देंगे। देखिए जो भी टेक्स्ट है वो कहाँ गया, ऊपर से भी बराबर में है और नीचे से जो लेफ्ट और राइट में भी है वो भी बराबर इक्वल पार्ट में है। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, उसका अलाइनमेंट जो है वो आप चेंज कर सकते हैं। फिर आता है यहाँ पे टेक्स्ट डायरेक्शन। टेक्स्ट डायरेक्शन क्या होता है, जैसे यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है, आप चाहते हैं इसको ऊपर टेढ़ा होना चाहिए तो आप ऐसे यहाँ से उसका डायरेक्शन चेंज कर सकते हैं कि ये मुड़ चुका है, इधर ऊपर साइड हो गया, जो देखिए यहाँ पे एक्स लिखा था वो ऊपर साइड हो चुका है, है ना। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, इसका जो डायरेक्शन है वो आप चेंज कर सकते हैं। फिर आगे आता है सेल मार्जिन। सेल मार्जिन भी यही है, आप चाहें टॉप से कितना बढ़ाना चाहते हैं, यहाँ पे हम लोग कर रहे थे ना सेल साइज यहाँ पे, तो आप यहाँ से भी ऐसे ही लिख सकते हैं, लिख के आप सेट कर सकते हैं। जैसे मैं चाहता हूँ कि टू सेंटीमीटर टॉप से होना चाहिए और बॉटम से होना चाहिए, बॉटम से भी टू होना चाहिए, लेफ्ट से भी टू होना चाहिए और राइट से भी टू होना चाहिए, ठीक है। और ओके कर देते हैं। देखिए यहाँ पे पूरा जो टेबल है हमारा वो कितना हो गया, टू बाई टू का हो चुका है यहाँ पे, और यहाँ पे ये यहाँ से टू हो रहा है, यहाँ से टू हो रहा है और यहाँ से भी टू हो रहा है। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे लिख के सेल मार्जिन से आप सेल का जो साइज है वो आप पहले ही लिख के सेट कर सकते हैं। समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं, थोड़ा हम टेबल को छोटा कर लेते हैं ये। तो अब देखिए यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, ये समझ में आया होगा अलाइनमेंट वाला ऑप्शन। अब हम लोग देखते हैं डाटा, तो डाटा कैसे काम करेगा। तो यहाँ पे देखिए जैसे यहाँ पे कुछ डाटा है हमारे पास लिखा हुआ है, इसको डाटा बोल रहे हैं। अब इसको हम लोग सॉर्ट करना चाहते हैं। सॉर्ट देखिए यहाँ पे क्या है, नंबर वाइज नहीं है, हम उसको चाहते हैं कि सीरियल वाइज होना चाहिए। अभी नाइन आ रहा है, सेवन सिक्स फाइव, हम लोग चाहते हैं कि जो ये नंबरिंग है वो वन से चालू होकर पूरा टेन तक जाना चाहिए। तो मैं इसको सॉर्ट पे जाता हूँ और असेंडिंग में करके ओके कर देंगे। देखिए one two three four five six seven ऐसे करके ये आ रहा है, ठीक है ना। एट नंबर हमने डाला नहीं इसलिए एट नहीं है, नहीं वो भी आ जाता है। फिर ऐसे ही आप सॉर्टिंग करना चाहते हैं कि लास्ट में जो टेन नंबर वो सबसे ऊपर आना चाहिए और नाइन नंबर वन नंबर जो है वो शुरू में आना चाहिए। तो हम आप इसको क्या करेंगे, डिसेंडिंग में करके ओके कर देंगे। तो देखिए यहाँ पे ये अप्लाई हो रहा है इसके अंदर।
ठीक है ना, ten nine seven eight six ये हो रहा है। ऐसे आप क्या कर सकते हैं, नेम वाइज कर सकते हैं। नेम वाइज कैसे करेंगे, जैसे यहाँ पे ए वाला जो है पहले आना चाहिए, फिर B C D E F ऐसा आना चाहिए। तो आप क्या करेंगे, शॉर्ट पे जाएंगे, इसको असेंडिंग में करके ओके कर देंगे। तो देखिए ए वाला नाम पहले आएगा, फिर बी वाला है नहीं, C D E F G H I J K, K वाला है तो के आएगा, फिर के के बाद आता है जे के एल एम आता है, फिर एन आता है, एन आता है, एन आ गया, फिर ओ आता है, फिर पी आता है तो पी हो गया, क्यू आर, फिर एस आता है, फिर टी, ऐसे करके ये नेम वाइज शिफ्ट हो चुका है। ऐसे आप चाहते हैं कि जो नंबरिंग है वो कैसे होना चाहिए, कहने का मतलब लास्ट से जो लास्ट वाला जो है वो फर्स्ट में आना चाहिए। तो ये इस तरीके से आप सॉर्टिंग कर सकते हैं। कहने का मतलब आप डाटा को एंट्री कर सकते हैं नेम वाइज या फिर नंबर वाइज, आप जैसे चाहें ऐसे सॉर्ट कर सकते हैं। ठीक है, ये आपको बाद में हेल्पफुल रहेगा, तो आपको इसको प्रैक्टिस करना है। फिर आता है convert to text. Convert to text का मतलब क्या है, आप जो यहाँ पे टेबल बनी है उसको आप क्या करना चाहते हैं, टेक्स्ट फॉर्म में बनाना चाहते हैं, मतलब जो टेबल है उसको आप टेक्स्ट में बना देते हैं। ठीक है, तो कैसे बनाएंगे, यहाँ पे कन्वर्ट टू टेक्स्ट में क्लिक कर देंगे और यहाँ पे देखिए यहाँ पे लिखा रहा है पैराग्राफ मार्क्स होना चाहिए या फिर टेप टैब होना चाहिए, कॉमा में होना चाहिए, अदर होना चाहिए। तो जब भी टेक्स्ट बने तो वहाँ पे आपको लाइन कैसे दिखे, कैसे समझ में आए, तो आप इसके समझने के लिए आप क्या करेंगे, अदर में जाके और यहाँ पे आप जो भी लगा देंगे तो वो आपके उसमें बन जाएगा। जैसे मैं चाहता हूँ यहाँ पे स्लैश आ जाए और ओके कर देते हैं। ठीक है ना, तो अब जैसे रोल नंबर स्लैश नेम थे, स्लैश का मतलब क्या है, यहाँ पे एक लाइन थी, रोल नंबर था और नेम था, फिर ऐसे यहाँ पे भी रोल नंबर था और नेम था, तो ये स्लैश का मतलब ये है कि यहाँ पे एक लाइन खींची हुई थी। अब आप ये टेबल से अपने टेक्स्ट बना लिए, अब टेक्स्ट को टेबल कैसे बनाएंगे, आप यहाँ पे पहले टेक्स्ट को सेलेक्ट कर लेंगे, इंसर्ट पे जाएंगे और इंसर्ट के अंदर टेबल के अंदर जाके ड्रॉ टेबल में क्लिक कर देंगे, सॉरी यहाँ पे नहीं, ये इंसर्ट टेबल में क्लिक कर देंगे। तो देखिए यहाँ पे जो हमारा टेबल था वो वापस से बन चुका है। ठीक है ना, एक बार और करके देखते हैं। इसकी कोई टेबल सेलेक्ट करा और इसको लेआउट में जाके कन्वर्ट टू टेक्स्ट में करके और अदर में करेंगे, और अदर में हम लोग कुछ भी लगा सकते हैं, जो भी हम लगाएंगे वहाँ से आपको समझने के लिए होगा कि आप जहाँ पे ये दिखेगा स्लैश दिखेगा तो आप समझ जाएंगे कि यहाँ पे लाइन है। अगर बाई चांस आप इसको हैश लगाना चाहते हैं या फिर हैश लगा के देखते हैं, देखिए हैश, तो इसी हमें समझ में आना चाहिए कि जहाँ जहाँ हैश है इसका मतलब ये है कि एक लाइन है। तो देखिए यहाँ पे ये रोल नंबर हैश नेम, तो हैश का मतलब क्या है, एक लाइन है यहाँ पे। फिर सेवन हैश ये भी नहीं, आप चाहें तो यहाँ पे जैसे हमने एट नंबर वाला कुछ एंट्री करा नहीं था तो आप चाहें तो एट नंबर लिख सकते हैं। मैंने एट लिखा, फिर हैश लगाया और मैं कर देता हूँ यहाँ पे पंकज। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे हमने क्या करा, इसको सेलेक्ट करा, अब इसको हम लोग टेक्स्ट बना देते हैं, सॉरी टेबल बनाते हैं। इंसर्ट पे गए, टेबल में गए और इसको इंसर्ट टेबल में क्लिक कर दिया। तो देखिए अब यहाँ पे ये पंकज भी आ चुका है, जबकि हमने टेबल से टेक्स्ट बनाया था, अब टेक्स्ट को हमने टेबल बनाया तो सेम टू सेम उसी टाइप में उसी फॉर्मेट में हमने लिख दिया, तो यहाँ पे ये टेबल बन चुका है। ऐसे आप चाहें तो कहीं भी बना सकते हैं। जैसे अगर मैं यहाँ पे एक चीज़ और एंट्री करके दिखा देता हूँ, वन लगाया, फिर मैंने क्या करा यहाँ पे स्लैश लगाया और मैंने लिख दिया शिवम, फिर मैंने यहाँ पे टू लगाया, फिर स्लैश लगाया और मैं लिख देता हूँ इरफान।
ठीक, ये मैंने लिखा। अब मैं इसको चाहता हूँ टेबल बनाना, तो मैं इसको सेलेक्ट करूँगा, इंसर्ट पे जाऊँगा, टेबल में जाऊँगा, इंसर्ट टेबल। देखिए यहाँ पे ये टेबल आ चुकी है, पर यहाँ पे ये स्लैश नहीं समझ रहा है क्योंकि यहाँ पे हम लोगों ने हैश जो है ये लगाया था हमने पहले, हमने लगाया है अब हैश, सॉरी स्लैश नहीं समझ रहा है, हैश समझ रहा है क्योंकि हमने हैश बनाया था पहले। तो यहाँ पे हैश लगा देते हैं, ओ सॉरी हैश। अब इसको अप्लाई करके देखते हैं, यहाँ पे इंसर्ट टेबल, इंसर्ट टेबल, ये देखिए तो अब जो हमारी टेबल है वो बन चुकी है। अगर हमने स्लैश का यूज करा होता है यहाँ पे लेआउट के अंदर, यहाँ पे कन्वर्ट टू टेक्स्ट में अगर यहाँ पे स्लैश होता तो स्लैश आता, अगर हमने हैश यूज़ करा है तो यहाँ पे हैश समझ में आएगा उसको। तो मेनली जो है तो हैश यूज होता है, तो आप हैश यूज़ करें क्योंकि हर जगह ये हैश यूज नहीं होता है। समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं तो आगे आता है यहाँ पे फार्मूला। फार्मूला कैसे काम करने वाला है, जैसे यहाँ पे कुछ टेक्स्ट लिखे हुए हैं तो आप क्या कर सकते हैं, उनका इनको ऐड कर सकते हैं, जोड़ सकते हैं, या फिर उसको चेक करना चाहते हैं कि ये कितना हो रहा है। एग्जाम्पल के लिए अगर ये रोल नंबर ही होता, ये क्या होता, सैलरी होती, सॉरी कैप लॉक ऑन है, S A L A R Y, ये एग्जाम्पल के लिए सैलरी। अब आप चाहते हैं कि टोटल सैलरी हमें पता करना है, तो हम एक बार इसको इंसर्ट बिलो में कर लेते हैं और यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं सैलरी कितनी है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, पूरा जोड़ना है, तो हम क्या करेंगे इसको सेलेक्ट कर लेंगे, या फिर आप चाहे तो डायरेक्ट यहाँ से जोड़ सकते हैं। तो मैं यहाँ पे फार्मूले पे गया, सम एबव, देखिए यहाँ पे और फार्मूले हैं, आप सम एबव, एवरेज एबव। तो चलिए एक बार अभी हम लोग सम एबव लगा के देखते हैं। सम एबव का क्या मतलब है, जो ऊपर है उसको जोड़ के बता दो। तो ऊपर जो है वो 55 है, ठीक है, तो इतना टोटल है, आप जोड़ के देखेंगे तो भी इतना ही आंसर आएगा। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, इसको जोड़ सकते हैं, या फिर आप इसे काउंट करना चाहते हैं, सॉरी फार्मूला लगा के आप चाहते हैं कि आप इसको, जैसे अभी हम लोग देख रहे थे एवरेज, तो हमें पता करना है एवरेज सैलरी कितनी है, तो हम लोग लगाएंगे average, A V R A G average लगा के, और सॉरी इसको पहले डिलीट कर देते हैं, और यहाँ पे एवरेज, एवरेज के अंदर हमें निकालना है average above, A B O V E above, और ओके। अप्लाई नहीं हुआ लगता है, एक बार और लगाते हैं सम एबव, इसको लगाना है हमें एवरेज। तो हम लोग एवरेज निकालेंगे किसका, ऊपर वाले का। यहाँ पे क्लिक करेंगे, एवरेज लगाया और ओके। तो देखिए यहाँ पे जो एवरेज सैलरी है वो कितनी है, 5.5। तो ये आप चाहे लाख समझ लें, रुपए समझ लें या हर थाउजेंड समझ लें, तो एवरेज जो है इस तरीके से आप निकाल सकते हैं। तो समझ गए होंगे कि फार्मूला कैसे लगाना है। बेसिक जो है यहाँ पे आप फार्मूला लगा सकते हैं, एवरेज, काउंट और ये छोटे-छोटे हैं, बस इतने ही आप लगा सकते हैं। तो आप यहाँ पे थोड़ा यूज करके और देख सकते हैं, ठीक है। अभी मैं अगर ऊपर का, चलो छोड़ो, हो गया आगे। तो अभी बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक Share Subscribe करें, और अगर आपको कोई क्वेश्चन है, सवाल है, तो आप हमें कमेंट करके, हमारा WhatsApp Telegram नंबर दिया हुआ है, आप वहाँ से पूछ सकते हैं। तो अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।